डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 5 का मैथ है, Ex47। तो इस एक्सरसाइज में आप लोगों को मैं क्वेश्चन नंबर 1 से 10 तक लास्ट वीडियो में मैं दे चुका हूँ, और अब हम लोग इसके आगे जो है क्वेश्चन नंबर 11 से आगे करेंगे। क्वेश्चन नंबर 14 यहाँ पे क्या कह रहा है, डिवाइड इतना बाय इतना, इसको डिवाइड देना है 12 से। राइट डाउन द क्वोशेंट और when इतना इज डिवाइडेड बाय, मतलब इसको आप 12 से डिवाइड करने के बाद क्या उसका आंसर आता है, क्वोशेंट क्या आता है। उसके बाद फिर इसको जो है उसी नंबर को इससे डिवाइड करते हैं, तो इसको आपको डायरेक्टली बतलाना है, बिना डिवाइड किए बतलाना है कि उसका आंसर क्या हो सकता है, क्या होगा। सबसे पहले हम लोग इसको डिवाइड कर लेते हैं। तो डिवाइड करने से क्या आ जाएगा, देखिए यहाँ पे कोई पॉइंट नहीं है, ठीक है, तो पॉइंट नहीं है तो हम लोग डिवाइड करते हैं। यहाँ पे ये सबसे पहले ये डिवाइड हो गया 72, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व हो गया, कितना बच गया 2, कट गया 4, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर आता है, ये कट गया पूरी तरह से। अब यहाँ पे पॉइंट वाला नंबर लेंगे तो पॉइंट आ गया, ये 7 आ गया ऊपर, ऊपर से नीचे, लेकिन जाने वाला नहीं है। यहाँ पे जीरो लगाएंगे और फिर ये 72, तो 12 का टेबल पढ़ेंगे तो ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू, ये हो गया 72 पूरी तरह से कट गया, मतलब इसका आंसर कितना आ गया, इसका आंसर आ गया ये 12.06, ठीक है। अब जो है हम लोगों को डिवाइड करना है इससे, ये नंबर में दिया हुआ है, तो आंसर क्या आएगा, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है one four four point seven two by one point two. अब यहाँ पे है और आंसर जो है ये है, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक डिजिट है तो मतलब ये एक बार इधर जाएगा। फिर हम लोगों को क्या मिलने वाला है, ये मिलेगा 447.2 और यहाँ पे हो जाएगा ये 12, ठीक है। इसका मतलब है कि इसका आंसर कितना आ जाएगा, ये पॉइंट जो है एक बार इधर गया, एक बार इधर गया, इसका मतलब है कि आंसर जो है इसका जो क्वोशेंट है उसमें भी एक बार इधर जाएगा, इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा 120.6, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे ये ए नंबर में आ गया, ठीक है, और बी नंबर में उसी तरह से आएगा। अब क्या है, यहाँ पे सबसे पहले तो ये जो दिया हुआ है वही होगा, उसके बाद यहाँ पे बी नंबर में क्या दिया हुआ है, 0.12। अब क्या होने वाला है, ये दो डिजिट है तो ये दो बार जाएगा, मतलब कम्प्लीटली ये इतना हो जाएगा, इसमें पॉइंट हट जाएगा। अब ये क्या होगा, अब 12 हो गया, अब 12 हो गया तो इसका जो है पॉइंट यहाँ आ गया, इसका मतलब है कि दो बार ये चला, ठीक है, इसमें कोई पॉइंट उंट नहीं है। अब क्या होगा कि इसमें जो क्वोशेंट जो पहले आया था यहाँ पे आया था, तो इसमें जो आया था अब इसमें क्या ये भी दो बार चलेगा इधर, मतलब ये कम्प्लीटली ये जो है यहाँ पॉइंट इससे निकल जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इतना हो जाएगा, ये हो गया, ये आंसर हो जाएगा। इस तरह से सी नंबर में भी दिया हुआ है, तो जैसे दिया हुआ है पहले उसको लिखते हैं।
और उसके बाद यहाँ पे कितना दिया हुआ है, वन ट्वेंटी, तो वन ट्वेंटी दिया हुआ है। इसका मतलब है यहाँ पे ये इस तरह से हो सकता है, मतलब ये इस तरह से हो जाएगा, ये हो गया पॉइंट सेवेंटी टू, यहाँ पे ट्वेल्व इंटू टेन हो जाएगा। तो मतलब ये जो है इसको ये डिवाइड करेगा, टेन से डिवाइड होगा तो क्या होगा, एक पॉइंट जो है इधर चला जाएगा, एक बार इधर, तो मतलब ये हो गया fourteen point four seven two by twelve. तब यहाँ पे जब पॉइंट यहाँ था, पॉइंट यहाँ था तो और ट्वेल्व से जब हम लोग डिवाइड किए थे, यहाँ पे पॉइंट जब यहाँ है और ट्वेल्व से डिवाइड किए थे तो ये आ गया था। अब पॉइंट एक बार इधर चला गया, मतलब है कि ये जो है उठ के इधर चला जाएगा। तो इसका मतलब इसका आंसर कितना आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा one point two zero six, ये इसका आंसर हो जाएगा।